नमस्कार दोस्तों, आज मैंने जितना भी नाम रखा हुआ है ये सब नाम सुन करके आपका पहला dog याद आ जाएगा, या फिर आप लोगों ने पहला dog ही लिया है तो ज़िंदगी भर ये नाम आपके दिल में बस जाएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो भी नाम रखा जाता है ना उसके पीछे कुछ साइकोलॉजिकल फैक्ट होता है। जैसे कि अगर आप लोग dog का नाम रख रहे हो तो एक से दो सिलेबल का ही होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। जैसे कि मैक्स, मैक्स बोलने में मात्र एक सेकेंड या फिर जीभ को कट नहीं करना पड़ रहा है। अगर उसी जगह पे अगर आप लोग लकी बोल रहे हो तो यहाँ पे दो बार अपने आप को रुकना पड़ रहा है, लक्की तो दो बार रुकना पड़ रहा है। तो दोस्तों जब भी dog का नाम रखा जाता है तो या फिर आप लोग एक बार में बोल दो या फिर दो बार में बोल दो। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ, अपने dog का, अपने गाय का, अपने कुत्ते का, अपने भैंस का, अपने बत्तख का, मोर का, तोते का, किसी का भी नाम उसके नाम से बुलाओगे ना तो उसके दिल में बहुत अच्छा लगेगा। जैसे कि बिहार में हम लोगों का जो भाषा है, कोई और इंसान है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, छोरा इधर आओ, या फिर लड़की है तो ये छोरी इधर आओ, हम लोग बिहार में ऐसे बोलते हैं। तो अगर उसी जगह पे उसको बोला जाए कि रमेश थोड़ा इधर आ जाओ, तो उसको सुनने में काफ़ी अच्छा लगेगा। तो नाम अगर आप लोग यूज़ करते हो तो इंसानों को भी अच्छा लगता है और जानवरों को भी अच्छा लगता है। चलिए हम आपको नाम बता रहे हैं, आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका पहले वाले dog का क्या नाम है और आप लोग अपने dog का क्या नाम रखने वाले हो, जरूर कमेंट करिएगा। तो पहला नाम है Maya, Rocky, Simba, Rani, Rosie, Birdie, Ruby, Lucky, Daisy, Max, Leo, Coco. ये सब जो नाम है, मैक्स, लियो, कोको थोड़ा सा मतलब कि मॉडर्नाइज नाम हो गया। अगर रानी रखते हो, रोजी रखते हो तो ये सब मतलब कि हमारे फैमिलियर ये सब नाम है, तो ये सब बहुत ही सुंदर नाम है। अब इसके बाद नाम सुनो, और भी खतरनाक और भी मस्त नाम आपके लिए है। देखिए लूसी, चार्ली, लिली और ब्रूनो, बेला, राजू। अब दोस्तों इसके बाद, राजू के बाद जो नाम मैं बता रहा हूँ ये सब मेरे dog का नाम है, प्लस में लिली भी मेरे dog का नाम है। चलिए मैं आपको बताता हूँ, Kaju, Sweety, Tommy, Scooby, Pari, Cherry, Tuffy, Elena, Dhani, Tyson, Millie, Laila, Jackie, Nancy. तो यहाँ तक जो नाम है ये सब मेरे dog का नाम है। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब इसके बाद सुनिए, हनी, ओरियो, सैम, मैगी, ये सब भी नाम बहुत ही खतरनाक है, आप लोग अपने dog का नाम रख सकते हो। और अगर आप लोग क्यूट नाम रखना चाहते हो तो मेरे dog का जो नाम है उसमें से आप लोग चूज कर सकते हो। जैसे कि एलिना, ये जो नाम है थोड़ा सा और अच्छा नाम है, मतलब कि मॉडर्नाइज टाइप का नाम है, ऐसा लगता है कि कीमती dog है। अब चलिए और भी कुछ खतरनाक मैं आपको नाम दे रहा हूँ, जैसे कि Kalu, Copper, Oscar, Sandy, Emily, Alexa, Luna, Bruno, Dolly, Princess, Liya, Happy, ये सब भी बहुत ही बेहतरीन नाम है। इसके बाद और सुनिए, स्माइल, बंटी, पिक्कू, Simmi, Guddu, Juhi, Roxy, Duke, Lucky, Angel, Imli और साथ ही साथ जैस्मिन, ये सब भी नाम बहुत ही बेहतरीन है। इसमें से आप कोई भी चूज करके अपने dog का नाम रख सकते हो। यहाँ पर जो है सिम्मी, पिक्कू, ये सब जो स्मॉल ब्रीड का dog है या फिर, अ, जो टॉय पॉम वगैरह होता है उसके लिए भी बहुत ही बेहतरीन नाम है। इसके बाद जो नाम है आप लोग देखिए और बताइए कि कैसा लगा। देखिए Sandy, Roxy, Rose, Dora, Dora सब नाम देख रहे हो कितना खतरनाक है, इंटरनेशनल फिल्म में रखा जाता है। उसके बाद गोल्डी बहुत ही बेहतरीन नाम है। Tina, Foxy, Maya, Romeo, Tom, Jackson, Polly, John, Riya, Shadow, Fruity, ये भी मेरे dog का नाम है। मैंने अपने मन से सोच करके ये नाम रखा हुआ था। राजा, उसके बाद अर-, अ, एलिना, अकीरा और सोफिया, ये सब नाम देख सकते हो कितना बेहतरीन नाम है। अब दोस्तों ये सब 80 नाम हो गया। अब इसके बाद जो नाम मैं आपको दिखाने वाला हूँ ये सब तो बहुत ही हैवी नाम है। और अपना अगर आपके पास गार्डिंग dog है, खतरनाक dog है, किसी को चीर फाड़ करने वाला dog है, तो ये नाम रख सकते हो। तो नाम क्या है? टाइगर, हल्क, ये सब ऐसा नाम है कि आपके घर में चोर आ गया और आप एक बार बोलो हल्क इधर आओ, तो मतलब कि चोर नाम से ही भाग जाएगा। अगर चोर आ गया और अपने dog का नाम रखे हुए सिम्मी इधर आ जाओ, तो चोर तो सोचेगा कि कैसा dog है जिसका नाम सिम्मी है। अगर उसी जगह पर अगर आप उसको बोलोगे रावण इधर आ जाओ, तो चोर तो नाम से ही भाग जाएगा। तो नाम भी थोड़ा सा टेक्निकल सोच करके रखना चाहिए। देखिए टाइगर, हल्क, थॉर, वाइपर, राजा, रावण, गब्बर, ये सब ऐसा नाम होना चाहिए कि डॉन भी डर जाए। बगीरा, सुल्तान, एटलस, बॉस, हंटर। अब देखिए बुलेट, बारूद, ये सब ऐसा नाम है कि सुनने से ही लग जाना चाहिए कि आतंकवादी वाला नाम है। उसके बाद काली, तूफान, और दो नाम जो अभी बहुत ज़्यादा चला हुआ है मैंने उसके हिसाब से रखा हुआ है, सरकार और सिस्टम। तो दोस्तों इन सभी में आपको सबसे अच्छा नाम कौन सा लगा ये कमेंट करके बताइए, और अपने dog का कौन सा नाम रखना चाहते हो ये भी कमेंट करके बताइए। दोस्तों हमारे चैनल पे ये जो नाम आपको दिखाई पड़ रहा है ना, केवल नाम ही नहीं, नाम के अलावा dog को कैसे रखना चाहिए, कैसे खिलाना चाहिए, बीमारी ना आए उसके लिए क्या करना चाहिए, ऐसे एक नहीं हजारों वीडियोस मिल जाएंगे और पूरे यूट्यूब पर बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन वीडियो। अब दोस्तों आप लोगों ने केवल नाम देखा है, मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि बहुत सारे लोग dog तो ले आते हैं लेकिन उसको रखने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो दोस्तों उसके लिए एक महीने से लेकर के तीन महीने तक dog को कौन-कौन सा बीमारी होगा, उसको कैसे रखना है, क्या खिलाना है, कब खाना चेंज करना है, कब बाहर घुमाना है, कब घर के अंदर रखना है, कैसे पॉटी ट्रेनिंग देना है, कैसे उसको बाइटिंग प्रॉब्लम आएगा, कैसे वो दूसरे जानवर पे भौंकेगा, कैसे घर के आदमी को काटेगा, सब ऐसा एक नहीं हजारों प्रॉब्लम मात्र एक वीडियो में मैंने बताया हुआ है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई पैसा नहीं देना होगा। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप लोग यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो master course for caring a new puppy by Pomtoy Anurag. दोस्तों एक चीज और मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे dog, dog तो ले आते हैं, उसको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, खाना खिलाने टाइम में भी उसको अच्छा अच्छा खाना देते हैं, लेकिन कभी-कभी वो डिसिप्लिन को नज़रअंदाज कर देते हैं या फिर उनको पता ही नहीं होता है। dog में भी फूड का डिसिप्लिन होता है, जिससे कि dog को हाथ से खिलाने का आदत ना पड़े। आप लोगों ने बहुत सारे शॉर्ट्स देखा होगा जिसमें कि कोई लेडी या फिर कोई आदमी अपने dog को हाथ से खिला रहा है और उस गाने में ये लगा दिया जाता है कि माँ का कोई सॉन्ग लगा दिया जाता है, जैसे कि माँ ओ मेरी माँ कुछ और। तो ऐसे में जो गाना है वो सुनने में और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है और मुझे लगता है कि प्यार मिल रहा है। लेकिन वो सब इतनी बड़ी टेंशन में होते हैं कि उनका मन करता है कि dog को किसी और को दे दूँ, लेकिन वो दे भी नहीं सकते क्योंकि उनको प्यार करते हैं। दोस्तों ये प्रॉब्लम आपके dog में ना आए उसके लिए मैंने एक कोर्स बनाया हुआ है। दोस्तों वो कोर्स इतना कम रुपया में है कि आप लोग मात्र एक टाइम का खाना भी अपने dog को उससे नहीं जुटा पाओगे, इतना कम है। उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसका नाम है food discipline for dog. Link मिल जाएगा, पे करके आप वो वीडियो देख सकते हो। चलिए दोस्तों आगे का वीडियो हम देखते हैं। और दोस्तों ऐसे ही एक नहीं हजारों वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऊपर सब्सक्राइब होगा और सब्सक्राइब करना फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। हम लोग मिलते हैं ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।